Welcome है आप सबका Easy Learning With Us की एक और नई वीडियो में। अक्सर आपने लोगों को कहते सुना होगा कि वो इंसान हमेशा मतलब से बात करता है। इसकी जगह हम ये भी कह सकते हैं कि वो तो बहुत मतलबी है। तो यहाँ पर एक से ज्यादा लफ्जों की जगह पर एक लफ्ज का इस्तेमाल किया गया, मतलब से बात करने वाला मतलबी। तो इंग्लिश में इसे OneWordSubstitution कहते हैं। आज हम कुछ ऐसे ही वर्ड्स जानेंगे और उसी के बेस पर एक क्विज देखेंगे और मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो है वो है a person who is talkative. एक ऐसा इंसान जो बहुत ज्यादा बात करता हो, बहुत ज्यादा बातूनी हो, तो आप उसे इंग्लिश में एक वर्ड में कैसे डिफाइन करेंगे? अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट सेक्शन में आंसर लिखिए, वरना मैं आपको चार ऑप्शन देती हूँ, फिर आप उसमें से चूज कीजिएगा कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। पहला है option faithful, second egoist, third garrulous और चौथा है क्लाइंट। तो आपको इन ऑप्शन में से चूज करना है कि बातूनी इंसान को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं जो बहुत ज्यादा बात करता हो। तो आंसर आपकी स्क्रीन पर गैरुलस। गैरुलस मतलब excessively talkative on trivial matters, मतलब वो इंसान जो बहुत ज्यादा बेकार की बात, मतलब जो बिल्कुल इंपॉर्टेंस नहीं रखती, उनको लेकर बहुत ज्यादा बोलता हो, तो ऐसे इंसान को हम कहेंगे गैरुलस। आई होप कि आपको ये वर्ड समझ आया होगा। Next, a person who enters without any invitation. एक ऐसा इंसान जो बिना किसी बुलावे के इनविटेशन के अंदर आ जाए, तो ऐसे इंसान को आप वन वर्ड में कैसे डिफाइन करेंगे? ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर। पहला थीफ, सेकंड बर्गलर, तीसरा वैंडल और चौथा इंट्रूडर। तो बताइए इसका क्या आंसर है। मैं आपको आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है intruder. Someone who is in a place और situation where they are not wanted, मतलब एक ऐसा इंसान जो किसी जगह या सिचुएशन में हो जहां पर उसकी जरूरत ना हो और ना ही उसे किसी ने बुलाया हो, तो ऐसे इंसान को हम इंग्लिश में कहेंगे इंट्रूडर। क्या कहेंगे? इंट्रूडर। आई होप कि आपको समझ आ रहा होगा। अगर समझ आ रहा है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे वो है a game in which no one wins. एक ऐसा खेल जिसमें कोई भी ना जीते, तो आप इसे वन वर्ड से कैसे सब्स्टिट्यूट करेंगे? इसके लिए कोई इंग्लिश में एक वर्ड जो आपको पता हो, वैसे ही बहुत कॉमन है, ज्यादातर लोगों को पता ही होगा, तो अगर पता है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिखिए। ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर A postpone, B abandon, C delay and D draw. तो आपको इनमें से चूज करना है और डिसाइड करना है कि ऐसा गेम जिसमें कोई भी ना जीते, कोई भी पार्टी विन ना करे, आप उसको क्या कहेंगे? आंसर पता है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में टाइप कीजिए, और अगर नहीं पता है तो मैं आपको बताती हूँ।
तो इसका आंसर है draw. A game in which no party wins, उसको हम कहते हैं ड्रॉ। नेक्स्ट है one who knows many languages. एक ऐसा इंसान जो बहुत ज्यादा भाषाएं जानता हो बोलना, तो ऐसे इंसान को आप क्या कहेंगे? आपको इसे वन वर्ड से सब्स्टिट्यूट करना है। ऐसा इंसान जो बहुत सारी भाषाएं, लैंग्वेजेस जानता हो, तो आप ऐसे इंसान को इंग्लिश में क्या कहेंगे? आंसर पता है तो जल्दी से इसको टाइप कीजिए, वरना मैं आपको ऑप्शन देती हूँ, आप उसमें से सिलेक्ट कीजिएगा। पहला ऑप्शन है monolingual, second option is bilingual, third option is polyglot and the last option है ऑल ऑफ द अबव। मतलब क्या हम सभी जितने हैं यहाँ पर वो सारे ही आंसर्स हैं या फिर इनमें से कोई एक सही है? एक ऐसा इंसान जो बहुत सारी भाषाएं बोलना जानता हो और समझता भी हो, ऐसे इंसान को आप क्या कहेंगे? अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको आंसर बताती हूँ। उसका आंसर है पॉलीग्लॉट। समवन नोइंग और यूजिंग सेवरल लैंग्वेजेस, उसको कहेंगे हम पॉलीग्लॉट। लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, something which is no longer in use. एक ऐसी चीज जो काम की नहीं है, मतलब उसे वो पुरानी तो है लेकिन आप उसे यूज नहीं कर सकते, वो आपकी किसी काम की नहीं है, उसकी कोई यूटिलिटी नहीं है आपकी लाइफ में, तो आप ऐसी चीज को क्या कहेंगे इंग्लिश में? आप उसे किस वर्ड से सब्स्टिट्यूट करेंगे इसको? ऑप्शन देती हूँ मैं आपको। पहला ऑप्शन है old, second bewilderment, third immaculate and last obsolete. तो आंसर है आपका ऑब्सोलीट। क्या तो आंसर है आपका ऑब्सोलीट, मतलब ये no longer in use because of being replaced by something new and effective. मतलब एक ऐसी चीज जो अब किसी काम की ना हो और उसको हम रिप्लेस कर दे किसी अच्छी और नई चीज से, तो वहां पर आप ऑब्सोलीट जो वर्ड है उसका यूज कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको समझ आया होगा कि इंग्लिश में आप OneWordSubstitution कैसे करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, और अगर आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी तरह की इंटरेस्टिंग और एंटरटेनिंग वीडियोस लाते रहे तो हमें सपोर्ट करते रहिए और हमारे channel Easy Learning With Us को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.